Hello everyone, welcome to Study Ican. Students, आज से आपकी रिवीजन बैच स्टार्ट हो रहा है मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए, और इस रिवीजन बैच में हम मेनली फोकस करेंगे साइंस की क्लास में। स्टूडेंट्स, बता दें कि साइंस के इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे क्योंकि हर बार परीक्षा में यहाँ से प्रश्न पूछा ही जाता है। ठीक है, ये प्रश्न हर बार रिपीट होते हैं, MCQ के फॉर्मेट में प्रश्न रहेंगे, तो एंड तक आपको क्लास अटेंड करना है और रेगुलर अटेंड करना है, क्योंकि ये रिवीजन बैच अब आपका कंटिन्यू एक महीने चलता रहेगा। तो चलिए, हम पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका, वास्तविक वस्तु का आभासीय प्रतिबिंब बनता है तो किस प्रकार के दर्पण में बनता है? ऑप्शन नंबर ए उत्तल दर्पण, बी समतल दर्पण, सी अवतल दर्पण और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी समतल दर्पण। तो वास्तविक वस्तु का आभासीय प्रतिबिंब समतल दर्पण में बनता है, याद रखने वाली बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। तो कौन सा दर्पण होता है जो कि वास्तविक वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनाता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी समतल तथा उत्तल दर्पण। इसी के साथ स्टूडेंट्स, आप में से बहुत सारे मुझसे ये पूछते हैं कि सर मुझे बुक कौन सी पढ़नी चाहिए, एमपी पुलिस कांस्टेबल के लिए कौन सी बुक लेना चाहिए, कौन सी बेस्ट है। तो आपको मैं एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक बुक बताने वाला हूँ जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैंने इसको खुद एनालाइज किया है, खुद इसको देखा है, तो ये बहुत शानदार बुक है। तो चलिए हम उसके बारे में थोड़ा सा देख। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपके सामने स्क्रीन पर एक बुक है एमपी पुलिस कांस्टेबल के लिए, Madhya Pradesh police constable general duty भर्ती 2021 के लिए अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड की बुक। तो आप लोग राइटर ज़रूर याद रखिएगा, अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड, ठीक है। ये देख लीजिए, ये साइन ज़रूर देख लीजिएगा, अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड की ये बुक है और बहुत शानदार किताब है। इसको मैंने खुद पर्सनली एनालाइज किया है, देखा है। इसकी खासियत क्या है मैं आपको ये बताने वाला हूँ। देखिए, जीडी चालक, ट्रेडमैन और सभी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट। इसकी खासियत ये है कि यहाँ पर आपको पंद्रह सॉल्ट पेपर मिल जाएंगे और पंद्रह आपको सॉरी पाँच सॉल्ट पेपर मिलेंगे 2017 के और पंद्रह प्रैक्टिस पेपर मिलेंगे। देखिए, जब भी आप पढ़ते हैं आप लोगों को प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी होता है, तो यहाँ पर आपको पंद्रह प्रैक्टिस पेपर भी मिलेंगे, साथ में सॉल्ट पेपर भी मिलेंगे। और आप लोग यहाँ पर ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं जो कि इस बुक के साथ आपको फ्री में मिलेगा और भी मतलब बहुत कुछ रहेगा इसके साथ। तो मैं आपको इसको परचेज़ कैसे करना है, पहली बात तो ये आपकी स्टेशनरी में मिल जाएगी आसानी से। दूसरी बात ये कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, तो आप वहाँ से इसको अमेज़ोन से भी परचेज़ कर सकते हैं, बहुत सस्ती बुक है। इसके अलावा इसी अग्रवाल पब्लिकेशन की अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड की एक और बुक आती है आपके सामने, Madhya Pradesh police constable general duty के लिए, जिसमें पैंतीस सॉल्ट पेपर हैं। मतलब अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर के 2017 के, यहाँ पर 35 पेपर को सोल्यूशन कराया गया है, जिससे आप लोगों को एक नॉलेज मिल जाएगी कि भाई इस बार पेपर कैसा आने वाला है। क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर देखना बहुत ज़रूरी है। आप जब तक आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं देखोगे तो आपको कोई भी अंदाज़ा नहीं लगेगा कि क्या-क्या आपको पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है। तो ये बुक आपको बहुत हेल्प करने वाली है और इसी के पैंतीस सॉल्ट पेपर के साथ आपको प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा उस वाली बुक में। और यहाँ पर आपको थ्री फ्री मॉक टेस्ट मिलेंगे ऑनलाइन, ठीक है, इनके एप्लीकेशन पे, तो वो भी आप दे सकते हैं। और एक काम कीजिए, इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर परचेस कर सकते हैं अमेज़ोन से, और लिंक से जा, डायरेक्ट जाके आप परचेस कर सकते हैं। बाकी आपकी स्टेशनरी में भी अवेलेबल हो जाती है। तो आप याद रखिएगा, बुक को आप लोग देख लीजिए, अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड करके होगी, और ये एमपी पुलिस कांस्टेबल इसी प्रकार से ब्राउन कलर में, तो इस बुक को भी आप परचेस कर सकते हैं, बहुत सस्ती है, कोई ज़्यादा महंगी नहीं है। देखिए, आपको मैं कोई भी बुक यहाँ पर जो भी सजेस्ट करूँगा वो मैं आपको बेस्ट चीज़ ही सजेस्ट करूँगा भाई। ऐसे तो बहुत सारे पब्लिकेशन है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस्टेक मिल जाती है, कुछ ना कुछ गलतियाँ मिल जाती हैं, लेकिन ये ऐसी बुक है जहाँ पर आपको बहुत सटीक तरीके से मटेरियल मिलने वाला है, तो इसको ज़रूर परचेज़ कीजिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री है, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन नंबर ए उल्टा, बी सीधा, सी सीधा और उल्टा, और डी इनमें से कोई नहीं। वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा थर्ड का ऑप्शन नंबर ए उल्टा, तो वास्तविक प्रतिबिंब की उल्टा प्रकृति होती है। क्वेश्चन नंबर फोर, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, तो किस प्रकार की वस्तु से छोटा छोटा प्रतिबिंब बनता है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो फोर्थ का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उत्तल दर्पण से और अवतल दर्पण में जो है वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, जो आपकी वस्तु है उससे भी छोटा प्रतिबिंब। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार कौन सी लाइन सही है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही है, क्योंकि प्रकाश के परावर्तन की अगर हम बात करें नियम की, तो आपतित कोण और परावर्तित कोण दोनों बराबर होती हैं, इंसिडेंस रे और रिफ्लेक्टेड रे आती हैं और एक ही मीडियम में वापस चली जाती है, लेकिन इनके द्वारा बनाया गया एंगल ऑफ इंसिडेंस और इसके द्वारा बनाया गया angle of refraction sorry reflection एक बराबर होते हैं, ठीक है। और एक और इसका दूसरा नियम ये होता है कि angle of incidence, angle of reflection और normal all lie on the same point of the plane, ये इसका सेकंड है आपका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा होता है, तो किस प्रकार का होता है? सिक्स का आंसर बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सीधा और आभासी होता है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। नेक्स्ट अगर बात करें हम क्वेश्चन नंबर सेवन की, आंखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, तो कौन नियंत्रित करता है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं, यहाँ पर हो जाएगा आंसर आपका सेवेंथ का ऑप्शन नंबर ए, परितारिका नियंत्रण करता है। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं, सूर्य उदय और सूर्य अस्त के समय सूर्य का गोला कैसा दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है ऑप्शन नंबर डी, चपटा, ठीक है। एट्थ का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका, चपटा दिखाई देता है। Next question, question number nine, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण है, किस प्रकार का दर्पण है? ऑप्शन नंबर ए अवतल, बी उत्तल, सी समतल और डी इनमें से कोई नहीं। तो नाइन्थ का आंसर हो जाएगा स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी आपका समतल दर्पण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो किस प्रकार का होता है?
तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काल्पनिक होता है। ठीक है, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? काल्पनिक होता है। याद रखिएगा, very important question. Question number eleven, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो देखिए डेफिनेटली बात यह है कि मिट्टी से कोई लेंस नहीं बना सकता, क्योंकि इससे रिफ्लेक्टेड रिफ्लेक्टेड मटेरियल हम नहीं बना सकते हैं ना, रिफ्लेक्टिंग सरफेस नहीं बना सकते, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उत्तल लेंस की क्षमता होती है, तो उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है? ट्वेल्थ का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, धनात्मक होती है। ठीक है, पॉजिटिव होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, लेंस की क्षमता एसआई का मात्रक होता है, तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है? यह है ऑप्शन नंबर सी, डायोप्टर। याद रखिएगा डायोप्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण क्या है? फोर्टीन का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अपवर्तन। देखिए अपवर्तन और परावर्तन में आपको कंफ्यूज नहीं होना। परावर्तन में किरण एक ही दिशा में आती है और एक ही माध्यम से आती है और उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, इसको बोलते हैं हम परावर्तन। और अपवर्तन का मतलब होता है कि कोई भी आपतित किरणें एक ही माध्यम से आई और दूसरे माध्यम में एंटर कर जाएं, और दोनों माध्यम में जो है घनत्व का फ़र्क होना चाहिए, डिफरेंस होना चाहिए, तो इसको हम बोलते हैं अपवर्तन। फॉर एग्जाम्पल, हवा से कोई भी रोशनी कांच के अंदर जा रही है, या हवा से आपके एटमॉस्फेयर से या पानी के अंदर रोशनी जा रही है, या पानी से एटमॉस्फेयर में आ रही है, या कांच से एटमॉस्फेयर में आ रही है, तो ये आपका अपवर्तन होता है। ठीक है, इसमें एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन में फ़र्क होता है। ठीक है, वो बैंड टुवर्ड द नॉर्मल होगा, डिपेंड करेगा कि डेंसिटी के ऊपर। हालांकि जब डिटेल में आपको पढ़ाया जाएगा सारी चीज़ें बताई जाएंगी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखती है, इसका कारण क्या है? तो ये भी आपका कारण रहेगा ऑप्शन नंबर बी, अपवर्तन। ठीक है, अपवर्तन का कारण है, पानी में जो छड़ी है वो टेढ़ी दिखाई देती है। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि वीडियो आप लोगों के लिए लेंदी ना हो जाए इसलिए हम लोग टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं अभी आप लोगों के लिए। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से पढ़ना है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों।